नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 4 दिसंबर को आज सूर्य ग्रहण, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। दोस्तों, साल 2021 का अंतिम और दूसरा सूर्य ग्रहण आज लगा हुआ है और सूर्य ग्रहण लगने के ठीक बाद, यानी कि सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद चार राशियों की लगेगी लॉटरी। जी हां दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण के समाप्त होने के बाद चार राशियां धन से मालामाल होने वाली हैं। इन चार राशियों की किस्मत काफी ज्यादा खुशनसीब रहने वाली है। दोस्तों, वैसे तो इस सूर्य ग्रहण का सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव पड़ने वाला है, परंतु सभी राशियों में से चार राशियां ऐसी हैं जो कि इनकी लॉटरी लगने वाली हैं, इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, ये धन से मालामाल होने वाली हैं। दोस्तों, साल 2021 का दूसरा और अंतिम सूर्यग्रहण आज शनिवार 4 दिसंबर को लगा है और यह मार्गशीर्ष अमावस्या पर लगा हुआ है। जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाते हैं तो इस दौरान सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पहुंच पाता। इस घटना को ही सूर्यग्रहण कहा जाता है। दोस्तों, इस सूर्यग्रहण के ठीक 15 दिन पहले चंद्रग्रहण लगा था, लेकिन 15 दिन बाद आज सूर्यग्रहण लगा हुआ है और खासकर यह कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग के साथ लगा हुआ है, जो कि चार राशियों के लिए यह सूर्यग्रहण काफी ज्यादा प्रभावशाली रहने वाला है। यह यह भयंकर सूर्यग्रहण रहने वाला है और ये बात करें अगर इन चार राशियों की, तो यह चार राशियों के लिए बहुत ही शुभकारी और फलदायी रहने वाला है। खगोल शास्त्र में सूर्य ग्रहण को एक खगोलीय घटना के रूप में देखा जाता है। वहीं धार्मिक और ज्योतिष शास्त्र में ग्रहण का विशेष महत्व है। धार्मिक नजरिए से सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण को बहुत ही अशुभ माना गया है। मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण का प्रभाव व्यक्ति के जीवन में नकारात्मक रूप से पड़ता है। ग्रहण के दौरान कई बातों का विशेष रूप से ध्यान भी रखना पड़ता है। ग्रहण के लगने से पहले ही सूतक काल प्रभावी हो जाता है और सूतक काल तभी समाप्त होता है जब ग्रहण काल समाप्त होता है। तो दोस्तों, बता दें कि आज ये जो सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, साल 2021 का अंतिम और दूसरा सूर्यग्रहण आज भारतीय समय के अनुसार आज सूर्यग्रहण लगेगा। 4 दिसंबर को सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से प्रारंभ हो चुका है और यह समाप्त होगा दोपहर तीन बजकर सात मिनट पे। और दोस्तों, बताना चाहेंगे कि इसका असर कई देशों पर दिखाई देगा। अमेरिका, अंटार्कटिका महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका और कई देशों में इसका असर देखने को मिलेगा। बता दें दोस्तों कि भारतीय समय के अनुसार यह सूर्यग्रहण यानी कि सुबह 10 से उनसठ से प्रारंभ और दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त हो जाएगा। और इस बीच विशेषकर कुछ विशेष सावधानियां, जैसे कि गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी रखने की जरूरत है। लेकिन बता दें दोस्तों कि कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और आज मार्गशीर्ष की अमावस्या भी तिथि है और सर्वार्थ सिद्ध योग और सूर्य, चंद्रमा और बुध की युति भी बनी हुई है। कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं जिसका सीधा सीधा असर इन चार राशियों को मिलने वाला है। ये चार राशियों की लग सकती है लॉटरी। इन चार राशियों के लिए ये आज का सूर्यग्रहण बहुत ही लकी रहने वाला है।
इनके ऊपर माता लक्ष्मी की भी विशेष कृपा दृष्टि रहेगी। और दोस्तों सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद, यानी कि आज का यह सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद इन चार राशियों की लगेगी लॉटरी। तो ये कौन कौन सी चार राशियां हैं जो काफी ज्यादा भाग्यशाली है और इनकी लॉटरी लगने वाली है, आइए जान लेते हैं एक एक करके इन भाग्यशाली राशियों के बारे में। पहली जो राशि आती है दोस्तों वो है, बता दें दोस्तों, कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों आपकी लॉटरी लगने वाली है। लॉटरी लगने की संभावना शत प्रतिशत बनी हुई है। बिजनेस व्यापार में तेजी से तरक्की करेंगे, धन इनकम में जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। आपकी प्रॉपर्टी वगैरह, कोई संपत्ति वगैरह का मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा था तो उसमें सफलता मिलेगी और ग्रहण काल समाप्त होने के बाद आपको बहुत बड़ी खुशखबरी संतान को लेकर मिलेगी। साथ ही इनकम, बिजनेस व्यापार में जबरदस्त मुनाफा देखने को मिलेगा। अब जो दोस्तों दूसरी जो राशि आती है, बता दें वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों आपकी भी आज सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद, यानी ये ग्रहण समाप्त होने के बाद लॉटरी लगने की संभावना है। अगर आप लॉटरी सट्टे में पैसा लगाते हैं, शेयर मार्केटिंग में लगाते हैं, जमीन प्रॉपर्टी में लगाते हैं तो दुगना आपको मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति और प्रमोशन के योग के रूप में बड़ी खुशखबरी मिलेगी। यानी आज का सूर्यग्रहण समाप्त होने के बाद आपको शत प्रतिशत धन से मुनाफा होने वाला है। घरेलू जीवन अच्छा रहेगा, घर परिवार में काफी ज्यादा अच्छा माहौल देखने को मिलेगा। दोस्तों को सहयोग प्राप्त होगा, पुराने मित्रों को सहयोग प्राप्त होगा। अब जो तीसरी जो राशि आती है वो है तुला राशि। तुला राशि के जातकों अब आपकी आज ग्रहण समाप्त होने के बाद लॉटरी लगने की संभावना है, क्योंकि माता लक्ष्मी की भी विशेष कृपा दृष्टि रहेगी और आज की ये सूर्यग्रहण आपके लिए बहुत लकी रहेगा। दोस्तों बता दें कि विशेष रूप से बहुत लाभकारी रहेगा आज का सूर्य। धन इनकम के बिजनेस में व्यापार होगा, बैंक से लोन मिलने की संभावना शत प्रतिशत है। साझेदारी में बिजनेस व्यापार लाभ होगा, आपको और आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। इनकम में जबरदस्त वृद्धि देखने को मिलेगी, कई तरह के धन के मुनाफे आपको प्राप्त होंगे। अब जो चौथी जो राशि आती है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों आज का सूर्य ग्रहण ग्रहण समाप्त होने के बाद आपकी लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो जबरदस्त लाभ होगा, इनकम में वृद्धि होगी, माता लक्ष्मी की कृपा से बड़ी कामयाबी प्राप्त होगी, आपका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। इन चार राशियों के लिए आज का सूर्यग्रहण बहुत लकी रहेगा, विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी। दोस्तों बता दें कि यानी मिथुन राशि के जातकों के लिए विदेश की यात्राएं हो सकती है, विदेश से आपको मुनाफा होगा, विदेशी कंपनी से लाभ होगा, नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के रूप में बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। और आप अगर पहले से निवेश किए हुए हैं जैसे कि शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में, जमीन प्रॉपर्टी में, रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन में, तो जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। इन चार राशियों की लॉटरी लगने की संभावना शत प्रतिशत बनी हुई है। दोस्तों बता दें कि आज चूंकि ये जो सूर्यग्रहण लगे लगा हुआ है वृश्चिक राशि पे लगा हुआ है और अनुराधा नक्षत्र पे लगा हुआ है, सूर्य चंद्रमा बुध की युति भी बनी हुई है और सर्वार्थ सिद्ध योग और कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहे हैं। मार्ग शीर्ष अमावस्या की तिथि है, इसलिए कई तरह के, चूंकि अमावस्या की तिथि माता लक्ष्मी को समर्पित है तो आज सूर्यग्रहण लगा हुआ है। तो इस महा दुर्लभ शुभ संयोग के कारण इन चार राशियों की लॉटरी माता लक्ष्मी की कृपा से जबरदस्त लगने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट में जरूर लिखेगा जय माता दी, जय सूर्यदेव। साथ ही वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय मां लक्ष्मी, जय सूर्यदेव।